हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? दोस्तों स्क्रीन पे आप देख सकते हो शिवान शर्मा जी ने मुझसे रिक्वेस्ट की है कि insecure partner के ऊपर एक video बनाइए। तो दोस्तों आज हम इसी टॉपिक में बात करेंगे कि अगर आपके partner आपके ऊपर insecure है और इसलिए वो शक करता है, झगड़ा करता है, या फिर आप अपने partner के ऊपर इनसिक्योरिटी फील करते हो और इसलिए आप उनको शक करते हो और इसलिए आप दोनों में तनाव बना रहता है, तो ये video आपके लिए है, आप इसको लास्ट तक ज़रूर देखना। तो आज हम ये दोनों साइड से ये टॉपिक को यहाँ क्लियर करेंगे, ठीक है। तो, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले हम ये समझ लेंगे कि अगर आप अपने partner को शक करते हो तो शक के ऊपर मैं दो video बना चुकी हूँ, वो उसका link मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और आप ज़रूर जाके वो दोनों देख लेना। तो आप अगर अपने partner के ऊपर शक करते हो तो ये आपका प्रॉब्लम पूरी तरह से क्लियर हो जाएगी वो दो video देखने की बात, ठीक है। और रही बात इनसिक्योरिटी की, अगर आप अपने partner के ऊपर insecure हो तो क्या करना है मैं ये अभी बता देती हूँ। अगर मान लीजिए किसी भी कारण से आप ये सोच रहे हो कि आपके partner आपको छोड़ के चला जाएगा, ठीक है, तो आप खुद के ऊपर कॉन्फिडेंट नहीं हो, ठीक है, तो आप खुद के ऊपर कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो आपका कम है। आप ये सोचते हो मुझसे बेहतर कोई मिल जाएगा तो वो मुझे छोड़ के चला जाएगा या फिर चली जाएगी। तो आपको ये करना है, वो आपको छोड़ के जाएगा ये जाएगी, ये सोचने के अलावा आपको ये सोचना चाहिए कि मैं खुद को कैसे और बेहतर बनाऊं ताकि सामने वाला मुझे छोड़ के ना जाए। आप इसको अच्छे से समझो, यही साइकोलॉजिकल पॉइंट है। हम ये हमेशा सोचते रहते हैं कि शाम सामने वाला मुझे छोड़ के ना चले जाए, हम सामने वाले के ऊपर शक करते हैं, हम उसको आ, मतलब उसको निगरानी में रखने की कोशिश करते हैं, हम उसके ऊपर ही सारा काम करते हैं और इससे होता क्या है, वो और भी हमसे दूर चला जाता है। तो हमें ये नहीं करना है, ये सबकी एक बड़ी गलती होती है कि हम सोचते हैं हमको छोड़ के चले जाएंगे तो हम हम पे नहीं काम करके सामने वाले के ऊपर काम करना स्टार्ट कर देते हैं। दोस्तों हमारे हाथों में भगवान इतना पावर नहीं दिए है कि हम बाकी सबको चेंज करते फिरे, ठीक है, लेकिन ये पावर हमें ज़रूर दिए है कि हम खुद को चेंज कर सके। तो आपको ये करना है, अगर मान लीजिए आप किसी भी तरह सिक्योरिटी फील कर रहे हो कि आपके partner आपको छोड़ के चला जाएगा, तो आप खुद को ऐसे Attractive बनाइए, ऐसे वैल्यूएबल बनाइए और इतना प्यारा इंसान आप खुद को बनाइए, ठीक है, कि आपके साथ सब जुड़ना चाहेगा, आपको छोड़ के कोई जाना नहीं चाहेगा। अब आप पूछोगे कि फिर Attractive kaise bane, तो इसके ऊपर भी मैं video बना चुकी हूँ दो तीन, ठीक है, उन सब का link डिस्क्रिप्शन में है। तो करना ये है, आपको इतना Attractive बनाना है खुद को कि वो आपको छोड़ के जाने की बात सोचेगी ही नहीं। वो उसके दिमाग में ये कहीं ना कहीं आपको डालना है कि अगर तुम मुझे छोड़ के जाते हो तो इसमें तेरा घाटा, मेरा कुछ नहीं जाता, ठीक है। तो ये लाइन आपको बड़े ही अच्छे से दिमाग में बिठा लेना है कि आपको उसके दिमाग में ऐसा क्रिएट करना है कि अगर तुम मुझे छोड़ोगे तो इसमें तुम्हारा ही नुकसान होगा, मेरा कुछ नहीं होगा। अगर ये आप उसके दिमाग में क्रिएट कर पाओगे तो वो आपको कभी भी नहीं छोड़ के जाएगा। आप लिख लो, अगर उसको ऐसा लगेगा कि इसको छोड़ के जाऊंगा तो इसकी तरह मुझे फिर कभी नहीं मिलेगा, वो किसी भी तरह से हो सकता है। ऐसा नहीं कि आप सुंदर हो या फिर सुंदर नहीं हो या फिर रंग गोरा है काला है, इससे कोई भी फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। साइकोलॉजिकली आप कैसा दिखने में हो, इससे आपके प्यार का और आपके प्यार के आपके साथ रहने का इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो आपको बस अपने एक ऐसी वैल्यू ऐड करनी है उनकी ज़िंदगी में कि उसको लगे कि ये अगर मुझे छोड़ के जाए तो इसमें मेरा ही दिक्कत है, कि ऐसा बंदा मुझे कभी नहीं मिलेगा। अगर आप खुद को इतना इंटरेस्टिंग, इतना चार्मिंग, इतना वैल्यूएबल बना पाओगे तो कोई भी आपको छोड़ के क्यों जाना चाहेगा, सभी आपके साथ रहना चाहेगा। तो आप पहली जो और आखिरी दोनों ही बात ये है, आप बस अपने खुद पे काम करो, खुद को ऐसा बनाओ कि कोई भी आपको छोड़ के जाना चाहेगा ही नहीं। ये तो हो गया कि आप अगर इनसिक्योरिटी फील कर रहे हो। अब हम ये सोचेंगे कि अगर हमारे partner, कि मैं तो insecure नहीं हूँ partner ko leke, लेकिन मेरी partner खामोखा ही इतना इनसिक्योरिटी फील करती है या फिर करता है कि मेरी ज़िंदगी जहन्नुम बना के रख दिया है, हमेशा शक करता है या करती है, ठीक है, हमेशा मुझे मतलब हमेशा शक की नज़र से देखता है और मुझे सही से जीने नहीं देता है और इसलिए झगड़ा होता है। अगर ये आपकी प्रॉब्लम है कि आपके partner आपको शक कर रहा है या फिर इनसिक्योरिटी फील कर रहा है, तो फिर इस ये जो अभी मैं बताने जा रही हूँ इसको आप बड़े ही ध्यान लगा के सुनिए। दोस्तों, अगर आप अपने partner को बहुत ही ज़्यादा चाहते हो, प्यार करते हो और आप चाहते हो कि वो आपको छोड़ के ना जाए, तो आपका परम कर्तव्य बनता है कि अगर उसके दिमाग में कोई भी शक का कीड़ा घुसा है तो आप उसको निकालो। अब आप उसको कैसे निकालोगे? पहली बात आप ये सोचो, आपकी कभी कोई भी हरकत ऐसी हुई होगी कि उससे उसका मन में शक पैदा हुआ है, ठीक है। अब आपके लाइफ में क्या हुआ है मुझे नहीं पता, हाँ हो सकता है कि वो उसकी गलतफहमी हो, ठीक है, कोई भी कारण हो, लेकिन आप एक बात हमेशा ध्यान रखना, आपका ही वजह से उसके दिमाग में शक का कीड़ा घुसा है। वो किसी भी तरह से हो सकता है, गलती से भी हो सकता है। मैं ऐसा नहीं बोल रही कि आप हाँ आप ऐसा ही हो इसीलिए वो शक करता है, बिल्कुल भी नहीं। हो सकता है आप बहुत अच्छे हो, आपका ऐसा कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, किसी और के साथ कोई चक्कर नहीं है, फिर भी उसके दिमाग में शक का कीड़ा चल रहा है। तो फिर दोस्तों ये आपकी किसी भी वजह से हो सकता है। हो सकता है आप कभी फ़ोन देख रहे थे, वो आ गए, आप तभी स्क्रीन बंद कर दिए होंगे, ऐसे ही नॉर्मली शायद स्क्रीन बंद किए, लेकिन उसको लगा कि आप उसको देख के किए हो, ऐसा हो सकता है। या फिर आप कभी किसी से बात कर रहे हो, वो आ गया तभी मान लीजिए आप ऐसे फ़ोन काट दिए हो, लेकिन उसको लगा कि आप उसको देख के काटे हो। ऐसी बहुत सी चीज़ हो सकता है कि जो सच नहीं है, लेकिन उसके मन में किसी भी तरह से वो शक घर कर गया है। तो आपको आपका परम कर्तव्य बनता है कि आप उसके दिमाग से वो शक की कीड़ा निकालो। अब आप पूछोगे कि कैसे निकालो, मैं तो कितना समझाती हूँ या समझाता हूँ, वो समझता ही नहीं। तो आपको ये नोटिस करना होगा कि वो कौन सी चीज़ में आपसे खपा होता है। क्या आपके मोबाइल से वो चिढ़ती है? हो सकता है कि आपके मोबाइल से चिढ़ती है कि आप तो बस मोबाइल में लगे पड़े हो, किससे लगे पड़े हो। तो आप क्या करना, अगर आप अपने दिल से सच सच में उसको प्यार करते हो और आपने दिल की आप बिल्कुल भी साफ़ सुथरा हो, तो आप अपने मोबाइल उसके हाथ में दे दो। अगर आपका लॉक उसको नहीं पता है, आप लॉक उसको खोल के दे दो कि देख लो मेरे मोबाइल में क्या है, या फिर कोई भी जो भी चीज़ हो आप उससे बिल्कुल, अगर आप चाहते हो कि वो उसके साथ आपका रिलेशन रहे तभी ये सब करना। अगर आप एक सच्चा प्यार करते हो और चाहते हो कि इसको लॉन्ग टाइम चलाना है, तो ये बहुत ही एक मुश्किल काम है और इसको आपको हर टाइम सीखते रहना है और इस पर आपको प्रयत्न करते रहना है। ये इतना भी आसान काम नहीं है। वैसे तो दोस्तों हमें बिल्कुल स-, ये बिल्कुल ही आसान काम लगता है किसी से प्यार करना और रिश्ता निभाना, ठीक है, लेकिन ये सबसे कठिन काम है। आप बहुत बड़े-बड़े ऐसे फिल्म स्टार आपको देखने को मिलेगा जो, जो कि 3 शादी है, 4 शादी है, ठीक है, और ब्रेकअप प्यार तो ये होता ही रहता है। तो कैसे, तो मान लीजिए वो कितना बड़ा काम कर रहा है, एक्टिंग कर रहा है, इतना अच्छा एक्टिंग है उनकी, ठीक है, मैं किसी को पर्सनली नहीं बोल रही हूँ, पार्टिकुलर नहीं बोल रही हूँ, कोई भी हो, ठीक है, वो इतना अच्छा काम कर रहा है सब कुछ, लेकिन वो छोटा सा एक रिश्ता नहीं निभा पा रहा है। क्यों? ये इतना आसान काम नहीं है जितना हम समझते हैं। तो इसको हमें बड़े ही प्यार से, बड़े ही प्रयत्न से निभाना पड़ता है, कोई भी रिश्ता हो। तो आपको अगर रिश्ता सही में निभाना, अगर आप चाहते हो कि ठीक है ब्रेकअप हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं, ज़रूरी ही नहीं है कि आप ये सब सोचो या करो, लेकिन आप अगर चाहते हो कि उसी के साथ आपको ज़िंदगी भर रहना है, तो आपको हमेशा कोशिश करनी चाहिए कि उसके दिमाग में क्यों ये शक का कीड़ा घुसा है और उसको निकालने की हर वो कोशिश करनी चाहिए जो आपसे संभव पर हो।
तो फिर
और दोस्तों अगर आप शक करते हो तो उसके लिए बोली हूँ कि वो वीडियोस आप देख लेना डिस्क्रिप्शन में जाके। और अगर आपके partner आप पे शक करता है तो आप उसको अच्छे से सोच समझ के उसके शक उसके शक की कीड़ा को उसके दिमाग से निकालो। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया है और video हेल्पफुल लगा तो अपने सारे दोस्तों के साथ ये ज़रूर शेयर करना ताकि उनको भी ये सब प्रॉब्लम से मुक्ति मिल सके, क्योंकि शक और ये एक इनसिक्योरिटी इतना बड़ा प्रॉब्लम है जो रिलेशन में थोड़ी सा दिखने में तो लगता है लेकिन पूरा बड़ा होके या पूरा ब्रेकअप होके ये जाके ख़त्म होता है। तो मैं चाहती हूँ ये सबको पता चले कि कैसे इससे निपटना है। तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना और अच्छा लगा तो आप लाइक कर ही दोगे, ये मुझे उम्मीद है। तो दोस्तों और अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबा देना ताकि मैं जब भी कोई video अपलोड करूँ आपको सबसे पहले मिले। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट video में, बाय बाय।